जैसे ही दोस्तों आप फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर रहे हैं और यहाँ पर दोस्तों marketplace वाली ऑप्शन में क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी फ्रेंड को एक प्रॉब्लम आ रही है, marketplace is not available to you. इसके नीचे रिक्वेस्ट न्यू की आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रही है। इस तरह से दोस्तों आपके फेसबुक एप्लीकेशन में एक प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ रही है। इस प्रॉब्लम को आप अपने मोबाइल से कैसे ठीक करेंगे, आज की इस वीडियो में मैंने आपको इसका हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन बताया है। इस वीडियो में दोस्तों मैंने आपको तीन मेथड बताई हैं जिससे आप अपनी प्रॉब्लम को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने अपने मोबाइल में प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सर्च में आपने फेसबुक एप्लीकेशन को सर्च करना है और यहाँ पर दोस्तों आपने चेक करना है कि आपने अपने फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट किया हुआ है या नहीं। अगर आपने अपडेट नहीं किया है तो सबसे पहले दोस्तों आपने क्या करना है, फेसबुक एप्लीकेशन को तुरंत जाकर अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद दोस्तों अब आपने क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट स्टेप को फॉलो करना है। इसके बाद आपने क्या करना है, अपने मोबाइल में सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपने नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करते चले जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलती है ऐप्स। ऐप्स वाली ऑप्शन को आप ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों ऊपर की साइड में आप फेसबुक एप्लीकेशन को सर्च भी कर सकते हैं या सिंपली आपने क्या करना है, नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करने के बाद फेसबुक एप्लीकेशन को फाइंड कर लेना है और फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। फेसबुक में अब दोस्तों आपने एक सेटिंग्स को करना है, यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है। आपने क्या करना है, स्टोरेज को यहाँ पर ओपन करना है। स्टोरेज को ओपन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आप ध्यान रखना क्लियर कैचिंग यहाँ पर दोस्तों आपने फेसबुक एप्लीकेशन का कर देना है। ध्यान रखना दोस्तों आपने क्लियर डाटा बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो दोबारा से अपने मोबाइल में आपको फेसबुक एप्लीकेशन को लॉगिन करना होगा। अब दोस्तों बात करते हैं तीसरे स्टेप के बारे में। इन दोनों स्टेप के बाद अगर आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो आपको तीसरा स्टेप बिल्कुल ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसको जरूर फॉलो करना। तो यहाँ पर आपको अपने फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। साइड में आपको आईडी का लोगो देखने को मिलता है, इस पर आप क्लिक करेंगे और सबसे लास्ट में आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाती है हेल्प एंड सपोर्ट। पर इससे पहले आपको एक काम जरूर कर लेना है, यहाँ पर marketplace वाली ऑप्शन में आना है और जो यहाँ पर दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है इसका आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद अब आपने क्या करना है, हेल्प एंड सपोर्ट वाली ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक रिपोर्ट आप प्रॉब्लम की ऑप्शन देखने को मिल रही होगी, इस पर आप क्लिक करेंगे। सबसे लास्ट में कंटिन्यू टू रिपोर्ट आप प्रॉब्लम पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्रिएटिंग रिपोर्ट की आपको ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर थोड़ा टाइम लगता है तो आपको वेट कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों थोड़े टाइम बाद ही आपको इंक्लूड रिपोर्ट की ऑप्शन आ जाती है। इंक्लूड इन रिपोर्ट पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो अब आपको अपनी एक रिपोर्ट यहाँ पर टाइप करनी होगी जिसको आप फेसबुक टीम को यहाँ पर सेंड कर सके। तो यहाँ पर आपने प्रोफाइल को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर अपलोड फ्रॉम फ़ोन से यहाँ से दोस्तों अपने फ़ोन की गैलरी से आपने उस स्क्रीनशॉट को सिलेक्ट कर लेना है जो दोस्तों आपने वहाँ पर लिया था। अब यहाँ पर मैंने स्क्रीनशॉट को सिलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर स्क्रीनशॉट को सिलेक्ट करने के बाद आपने अपनी प्रॉब्लम को यहाँ पर डिस्क्राइब करना है। तो यहाँ पर मैंने अपनी प्रॉब्लम पहले से ही यहाँ पर टाइप की हुई है, तो यहाँ पर मैं उसको पेस्ट कर देता हूँ। सेम इसी तरह से दोस्तों आप भी अपनी प्रॉब्लम को टाइप करेंगे। ये प्रॉब्लम दोस्तों मैं आपको कमेंट में पिन कर दूंगा या आपको डिस्क्रिप्शन में भी देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर दोस्तों आप इसको सिंपली पेस्ट कर देंगे।
इसके बाद बहुत ही ईजी स्टेप है, आपको क्या करना होगा, यहाँ पर अपनी एक बार प्रॉब्लम को पढ़ना होगा और यहाँ पर स्क्रीनशॉट को अटैच करना होगा। ऊपर सेंड रिपोर्ट की ऑप्शन आ जाती है, सेंड रिपोर्ट पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर थोड़ा टाइम लगेगा तो आपको वेट करना है। इसके बाद आपकी ये प्रॉब्लम फेसबुक टीम तक पहुँच जाएगी, जो आपको दोस्तों यहाँ पर शॉर्टकट बार में अपनी जो marketplace वाली ऑप्शन आ यहाँ पर शो नहीं हो रही है, वो दोस्तों यहाँ पर मैंने इस रिपोर्ट में डिस्क्राइब की हुई है। सेम इसी तरह से दोस्तों आप अपनी इस प्रॉब्लम को लिखेंगे और यहाँ पर फेसबुक टीम को सेंड कर देंगे। 24 घंटे के बाद दोस्तों जैसे ही आप दोबारा से अपने मोबाइल में फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और marketplace वाली ऑप्शन में जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपकी ये प्रॉब्लम दोस्तों जेन्युइन तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ठीक कर कर दिखाई है। इसी तरह से आप भी अपनी प्रॉब्लम को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की ये वीडियो आप सभी फ्रेंड को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। पसंद है तो दोस्तों इस वीडियो को आपने लाइक कर देना है और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना है।